Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे कनाडा के हिंदू टेम्पल में जब हिंदू वर्शिप कर रहे थे, at that point of time जो Khalistani एक्सट्रीमिस्ट है वो लोग हिंदू के ऊपर अटैक किए, वो भी स्टिक से, और वुमेन चिल्ड्रन ये लोग भी सेफ नहीं रहे, हर किसी के ऊपर वो लोग अपने तरफ से अटैक किया। आगे जाके कनाडा का जो ट्रूडो गवर्नमेंट है इसके अगेंस्ट में कोई लीगल एक्शन नहीं लिया या फिर कोई भी Khalistani को गिरफ्तार भी नहीं किया। तो अगर हम लोग पास्ट में देखें, हम लोग को पता है कि ऐसा इंसिडेंट कनाडा में पहले भी हुआ है कि Hindus को टारगेट किया जा रहा है, डिफरेंट टेम्पल्स को टारगेट किया जा रहा है जो Hindus टेम्पल्स है। और ये जो Hindus है ये सिर्फ मतलब इंडिया से गए Hindus ऐसा नहीं है, ये Hindus जो कैनेडियन सिटीजन है उन लोग को भी टारगेट किया जा रहा है Khalistani एक्सट्रीमिस्ट के द्वारा। आगे अगर देखा जाए कनाडा के जो ट्रूडो गवर्नमेंट है इसको लेके कभी भी अपने तरफ से कभी कोई एक्शन भी नहीं लिया। ऑन the other side अगर देखा जाए प्रेजेंटली कनाडा का जो कंडीशन है, कोई भी वहाँ अगर Hindus है एग्जैक्टली कोई पर्टिकुलर रिलीजन से बिलोंग करता है वो सेफली घर के बाहर नहीं जा सकते हैं। क्यों? जो मेजर रीजन है वो है ट्रूडो गवर्नमेंट, वो कभी भी एक्शन नहीं ले रहा है। और कनाडा हो सकता है कि आगे जाके ऐसा कोई कंट्री में कन्वर्ट हो जाए जिस कंट्री में लोग इंडिपेंडेंटली घूमने में भी डरे। तो ये सब सुन के आप बोलेंगे कि भैया तब तो इन फ्यूचर जाके हिंदू जो है वो सेफ नहीं है कनाडा में, इन लोगों का जो प्रॉब्लम है और भी बढ़ सकता है। ऑब्वियसली आप जो सोच रहे हैं ये सही है, और हो सकता है कि यही सोच के ट्रंप ने अपने तरफ से Hindus को लेके जो अपना स्टेटमेंट दिया था कुछ दिन पहले, वो ये सब देखने के बाद ही दिया है। तो नो डाउट ये जो सिचुएशन है ये काफी गंभीर है और ये जो इंसिडेंट हुआ है इसके बाद बहुत सारा क्वेश्चन अराइज होता है। पहला जो क्वेश्चन है भाई, क्यों कनाडा का गवर्नमेंट या फिर ट्रूडो का गवर्नमेंट इसको लेके साइलेंट है, इसके अगेंस्ट में कोई कड़ी एक्शन नहीं ले रहा है या फिर कोई कड़ी एक्शन लेने के बाद उसको हाईलाइट नहीं किया जा रहा है कि आगे जाके Khalistani जो एक्सट्रीमिस्ट है वो आगे जाके फिर से ऐसा कुछ स्टेप ना ले। दूसरा जो क्वेश्चन है कि इंडिया का स्टैंड क्या है, ऐसा अगर Hindus के ऊपर अटैक किया जाएगा या फिर इंडियन Hindus के ऊपर अगर कनाडा में अटैक किया जाएगा, उसको लेकर इंडिया का क्या स्टैंड है और इंडिया क्या सोच रहा है। और तीसरा जो क्वेश्चन है एग्जैक्टली वो है दुनिया का सुपर पावर जो सबके ऊपर छड़ी घुमाने का कोशिश करते हैं यूएस। यूएस का ये जो इंसिडेंट है इसमें क्या स्टैंड है या फिर यूएस इसको कैसे देख रहा है। और जो लास्ट क्वेश्चन है what about the future, future में जाके क्या होगा। तो एक एक करके ये सारा क्वेश्चंस का जो आंसर है वो ढूंढने का कोशिश करते हैं। पहला जो क्वेश्चन था कनाडा का जो ट्रूडो गवर्नमेंट है वो क्यों साइलेंट है इस तरह का अटैक को लेके। आज के डेट में अगर देखा जाए ये जो इंसिडेंट हुआ, इस इंसिडेंट के बाद ट्रूडो ने अपने तरफ से एक सिर्फ ट्वीट किया है। On the other side Trudeau का गवर्नमेंट अपने तरफ से जो Khalistani एक्सट्रीमिस्ट है उसके अगेंस्ट में कोई एक्शन नहीं लिया। रीजन, रीजन है वोट बैंक, क्योंकि, क्योंकि ट्रूडो को पता है कनाडा में कुछ दिन बाद इलेक्शन होने वाला है और अगर वो अभी ये जो Khalistani एक्सट्रीमिस्ट है इन लोग के अगेंस्ट में कोई एक्शन लेता है तो आगे जाके ये उसका जो वोट बैंक है उस पर असर करेगा।
जबकि देखा जाए प्रेजेंटली जो ट्रूडो का कंडीशन है, ट्रूडो कोई ट्रूडो का कोई चांसेस ही नहीं है आगे जाके कनाडा के में फिर से जीतने का। फिर भी ट्रूडो अपने तरफ से कोशिश कर रहा है और हो सकता है कि यही कोशिश के वजह से ट्रूडो के तरफ से कोई स्टेप नहीं ले गया गया। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए ये सारा जो इंसिडेंट था वो कनाडा का एक सिटीजन, एक वुमन जो कि कनाडा का सिटीजन है और रिलीजन में वो है क्रिश्चियन, वो अपने तरफ से इसको कम्प्लीटली वीडियो किया है और इसको ट्विटर में डाला है। उसके बाद वो ट्रूडो को भी टैग किया है। आगे जाकर ट्रूडो का सिर्फ एक ट्वीट आया है जो कि एक नॉर्मल ट्वीट है। On the other side Trudeau ने अपने तरफ से कुछ एक्शन नहीं लिया है। और देखा जाए जो कनाडा के सिटीजन्स है वो लोग भी परेशान है, क्योंकि उन लोगों को ये जो Khalistani एक्सट्रीमिस्ट है जो राह चलते किसी को भी छेड़ देता है, किसी को भी मार देता है, कहीं भी जाके दंगा कर लेता है, ये सब कनाडा के सिटीजन्स को पसंद नहीं है। हो सकता है कि वो कोई दूसरा और रिलीजन से बिलोंग करता है, but no doubt this is a situation that Canada के जो सिटीजन है वो लोग इसको पसंद नहीं कर रहे। आगे ये बात ट्रूडो को समझ में नहीं आ रहा है, ट्रूडो इसके लिए अगेंस्ट में कोई एक्शन नहीं ले रहा है। ऑन द अदर साइड जिसकी वजह से कनाडा का जो एनवायरनमेंट है वो धीरे धीरे खराब होते जा रहा है। और हो सकता है कि ट्रूडो सोच रहा है कि भाई हम लोग को तो बस इलेक्शन से मतलब है, एक बार मैं इलेक्शन जीत जाऊं, भले ही उसमें हम लोग का जो देश का एनवायरनमेंट है वो भी खराब हो जाए, वो भी हमें बलि दे दूंगा, मगर मुझे इलेक्शन जीतना है, जिसके वजह से ट्रूडो कोई स्टेप नहीं ले रहा है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, what about India stand. India का एग्जैक्टली इसका क्या रवैया है इसको लेके। अगर पास्ट में देखा जाए इंडिया ने बहुत बार ये सब जो इशू है कनाडा के गवर्नमेंट को रेज किया है, मगर कैनेडियन गवर्नमेंट को सब कुछ पता है। पता होने के बाद भी ट्रूडो का इशारा से वो लोग चुप बैठे, वो लोग कभी भी ये जितना सारा कुछ होता है इसके अगेंस्ट में कोई स्टेप नहीं लेता है। और अभी जो रिलेशन है ये तो एकदम खराब हो गया। On the other side Indian government का बात तो अभी लोग सुनेगा भी नहीं, कुछ सुनना भी नहीं है। अभी एक न्यूज़ में पढ़ रहा था जहां मुझे पता चला कि इंडिया के जो डिप्लोमेट्स है कनाडा के तरफ से उन लोगों के साथ ठीक से व्यवहार नहीं किया गया, तो ये कि बहुत ही खराब चीज़ है। On the other side Trudeau का गवर्नमेंट जो है ये सब प्रमोट कर रहा है। ऑन ट्रूडो का गवर्नमेंट कोई इंटरेस्टिंग शो नहीं कर रहा है कि कनाडा के जो सिटीजन्स है, अगर दूसरा कंट्री का सिटीजन्स जो है वो उन लोगों का गेस्ट है, अगर कनाडा के जो Hindus है, हम लोग को जैसे पता है कि कनाडा में बहुत सारे Hindus हैं, उन लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड किया जाए, वो भी ट्रूडो का गवर्नमेंट नहीं कर रहा है, जिसको लेके इंडिया ने बहुत पहले से ही बहुत बार अपना वॉइस रेस किया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए हमारे जो पीएम है वो ऑलरेडी यूएस के प्रेसिडेंट जो बिडेन के साथ बांग्लादेश के Hindus को लेके भी बात किया था, मगर उसमें एग्जैक्टली जो ट्रांसक्रिप्ट इशू इशू था वो तो आप सबको पता ही है। तो सबको अपना वोट बैंक बचाना है और इसी वोट बैंक के चक्कर में जो सिटीजन है वो लोग को सफर करना पड़ रहा है। और कुछ एक्सट्रीमिस्ट जो है वो अपने तरफ से डिफरेंट जो कंट्रीज के सिटीजन है, जो एग्जैक्टली नॉर्मल सिटीजन है, जिन लोगों को कुछ नहीं लेना देना पॉलिटिक्स से। अभी हम लोग को पता है कि जैसे दिवाली का टाइम चल रहा था तो हर कोई जो है वो टेम्पल में जा रहा था, वहाँ वर्शिप कर रहा था। और ये जो हुआ ये एक हनुमान जी के टेम्पल में हुआ है। हनुमान जी का जो फ्लैग होता है ऑरेंज कलर का, जैसे आपको पता है, सॉरी सैफरन कलर का, एग्जैक्टली वही फ्लैग को उतारने गए थे ये कनाडा के जो एक्सट्रीमिस्ट थे Khalistani. ऑन द अदर साइड जब हिंदू कम्युनिटी के तरफ से में उन लोगों को रोका गया, आगे जाके वो लोग स्टिक से सबके ऊपर अटैक किया, जो गाड़ी था वो सब तोड़ दिया। ऑन द अदर साइड जो वुमन थे, चिल्ड्रन थे, वो लोग भी सेफ नहीं रहे इस अटैक में।
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि यूएस क्यों साइलेंट है। हम लोग को पता है यूएस में वोट चल रहा है, तो नो डाउट इस टाइम में हर कोई जो अपना स्टेटमेंट है ऐसा ही स्टेटमेंट देगा जो उन लोगों का वोट बैंक में हेल्प करेगा। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए, डोनाल्ड ट्रंप ने अपने तरफ से कुछ दिन पहले ही बोल दिया था कि Hindus का जो सेफ्टी है ये एक मेजर कंसर्न है, सिर्फ बांग्लादेश में नहीं, ये एक मेजर कंसर्न है ऑल ओवर वर्ल्ड, जिसमें यूएस भी इंक्लूडेड है। तो हो सकता है कि अगर वोट में डोनाल्ड ट्रंप जीत जाता है at that point of time, ये जो हालत हम लोग को आज कनाडा में देखने को मिल रहा है, आगे जाके ये सब हम लोग को देखने ना मिले। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए, जो बिडेन या फिर कमला हैरिस के तरफ से इसको लेके कुछ बोला नहीं गया है, they are completely silent. Donald Trump ने अपने तरफ से ये वॉइस पहले ही रेस किया है और ये जो प्रेजेंट जो इंसिडेंट हुआ है इसको लेके अभी भी यूएस कुछ नहीं बोला, क्योंकि ज्यादातर हो सकता है जो लीडर्स है वो अपने तरफ से जो अपना वोट है उसमें ही बिजी है। और जैसे हम लोग को पता है यूएस के जो सारे लीडर्स है अभी वोट को लेके बिजी है, इसलिए हो सकता है कि वो लोग दूसरा कंट्री का ये जो इशू है ये छोटा इशू समझे, इसको लेकर कोई अपने तरफ से कोई स्टेटमेंट अभी तक नहीं दिया है। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन पे कि इसका एग्जैक्टली फ्यूचर में जाके क्या इंपैक्ट होगा। नो डाउट हम लोगों को पता है, अगर हम लोग पास्ट में देखें ऐसे बहुत सारा कंट्रीज है जो लोग अपने तरफ से टेररिज्म को एक टाइम में बढ़ावा दिया और आगे जाके उन लोग को ही सफर करना पड़ा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग यूएस को देख ले, जैसे कि ओसामा बिन लादेन का जो केस हुआ था, इसके अलावा भी अगर हम लोग हमारे पड़ोसी को देखें पाकिस्तान, एक टाइम में पाकिस्तान अपने तरफ से जितना भी मतलब एशिया के जितना भी टेररिस्ट गैंग था या फिर जो ग्रुप्स थे, सब ग्रुप्स का जो घर हुआ करता था वो पाकिस्तान हुआ करता था। आज के डेट में वही ग्रुप्स जो है वो पाकिस्तान में एक्टिव है, वो पाकिस्तान के गवर्नमेंट के अगेंस्ट में लड़ रहा है। On the other side Osama जो है वो भी यूएस के अगेंस्ट में लड़े। इसको देख के हम लोग को एक चीज तो पता चल जाता है कि अगर कोई कंट्री अपने तरफ से सोचता है कि भाई कोई भी सोल्यूशन के लिए हम लोग को टेररिस्ट पैदा करना है तो ये गलत है। आगे जाके वो जो टेररिस्ट है वो खुद को ही डसेगा और इसके वजह से जो कंट्री का हालात मतलब और भी जाके सफर करेगा। प्रेजेंटली कनाडा को शायद लग रहा है कि भाई हम लोग ये खालिस्तान का इशू को रेस कर देंगे, या फिर एग्जैक्टली कनाडा को नहीं, ये जो लग रहा है ये है ट्रूडो को कि भाई हम लोग ये खालिस्तान का इशू को मतलब यूज करके हम लोग आगे वोट में जीत जाएंगे, मैं फिर से एक बार कनाडा में राज करूंगा, और यही सोच के वजह से वो ऐसा कुछ कर रहे हैं। मगर ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए लॉन्ग टर्म में ये जो Khalistani इशू है ये इंडिया से भी ज़्यादा जो इफेक्ट करेगा वो है आपका कनाडा के ऊपर, जैसे हम लोग को पाकिस्तान में देखने को अभी भी मिल रहा है। तो नो डाउट इन फ्यूचर जाके अगर डोनाल्ड ट्रंप आ जाता है तो हो सकता है कि ये जो Khalistani इशू है या फिर ऐसा जो Hindus के ऊपर जो अटैक किया जा रहा है ये चीज़ को लेकर यूएस काफ़ी सीरियस हो, जिसकी वजह से कनाडा अपने तरफ से एक सर्टेन लेवल में जाके बोले कि भाई हम लोग जो कर रहे हैं इसमें हम लोग को स्टॉप करना है। On the other side Trudeau का भी जो मतलब टेन्योर है वो भी खत्म होने वाला है। इसके बाद मुझे नहीं लगता कोई भी पार्टी अगर आएगा तो Khalistani जो मूवमेंट है वो इस लेवल पे वो लोग अपने तरफ से सपोर्ट करेगा।
तो प्रेजेंटली जो कंडीशन है इसमें हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि हम लोग को कुछ दिन और वेट करना पड़ेगा या फिर ऐसा कुछ इंसिडेंट और सुनने को मिला जब तक यूएस का इलेक्शन कंप्लीट नहीं होता या फिर कनाडा का जो इलेक्शन है वो खत्म नहीं होता या फिर नया जो गवर्नमेंट है वो फॉर्म नहीं होता। जब ये फॉर्म हो जाएगा, अगर कमला हैरिस भी आता है तो हो सकता है कि कुछ चेंजेस हम लोग को देखने मिले, या फिर अगर ट्रूडो के जगह कोई और आता है तो ऑब्वियसली हम लोग को कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा। जो दुनिया भर के Hindus जो अभी कनाडा में है उन लोग के ऊपर जो अटैक किया जा रहा है उसको लेके। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L में जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे टॉपिक में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस हमको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ की जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो सोच है, आपको क्या वीडियो देखना अच्छा लगता है या फिर कौन सा टॉपिक में आपका इंटरेस्ट है वो उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। और जब चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं तो बेल बटन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि वीडियोस जो है वो डिफरेंट टाइम में आता है। जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और ये वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।